नमस्कार दोस्तों, आज हम आपके सामने लाए हैं उत्तराखंड के panchprayag पर एक वीडियो। यह वीडियो आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में काफ़ी हेल्पफुल साबित होगी। हम आशा करते हैं कि आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे और अपने परीक्षा में पूछे गए सभी सवालों का सही सही उत्तर देंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। panchprayag जो उत्तराखंड में है, उनमें सबसे ऊंचाई पर जो स्थित है वह है विष्णु प्रयाग। विष्णु प्रयाग चमोली डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। यहाँ पर alaknanda नदी और धौली ganga नदी का sangam होता है। alaknanda नदी सतोपंथ ग्लेशियर से निकलती है जो कि चमोली डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। जो दूसरी नदी है धौली ganga, वह नीति पास के क्षेत्र से निकलती है और विष्णु प्रयाग में मिल जाती है। विष्णु प्रयाग के बाद अब हम नंद प्रयाग पर आ जाते हैं। नंद प्रयाग भी विष्णु प्रयाग की ही तरह चमोली डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। यहाँ पर नंदाकिनी नदी alaknanda नदी में मिल जाती है और नंदाकिनी नदी, जो कि नाम से ही हमें पता चल रहा है, नंदा देवी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के क्षेत्र से निकलती है और आगे बढ़ती है। नंद प्रयाग के बाद हम तीसरे प्रयाग पर आते हैं जो कि है कर्णप्रयाग। कर्णप्रयाग में पिंडर नदी alaknanda नदी में मिलती है। पिंडर नदी का उद्गम स्थल पिंडारी ग्लेशियर है जो कि बागेश्वर डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं चौथे प्रयाग की तरफ जो कि है रुद्रप्रयाग। रुद्रप्रयाग का डिस्ट्रिक्ट याद करने में आपको कोई परेशानी इसलिए नहीं होगी क्योंकि रुद्रप्रयाग खुद ही एक डिस्ट्रिक्ट है और आपको ये भी पता होगा कि रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट में ही kedarnath भी पड़ता है। तो मंदाकिनी नदी kedarnath के पास स्थित चौराबाड़ी ग्लेशियर से निकलकर आती है और alaknanda नदी में मिल जाती है रुद्रप्रयाग में। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं अपने पांचवें प्रयाग की तरफ जो कि है devprayag. devprayag tehri डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और यहाँ पे bhagirathi नदी alaknanda नदी से मिलती है। bhagirathi नदी का उद्गम स्थल gangotri ग्लेशियर है जो कि उत्तरकाशी डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। आप सभी को यह मालूम होगा कि bhagirathi नदी पर ही tehri डैम स्थित है, पर क्या आपको यह भी मालूम है कि वह जगह bhagirathi और भिलंगना नदी के sangam पर है? अब आपको मुझे कमेंट सेक्शन में यह बताना है कि भिलंगना नदी कौन से ग्लेशियर से निकलती है। चलिए, यह बात तो हो गई tehri डैम की। आगे चलते हैं, हमें ये देख लेते हैं कि alaknanda नदी की लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी और राइट बैंक ट्रिब्यूटरी कौन-कौन सी हैं। तो आपको, अगर आपको यह पता है कि कौन सी नदी alaknanda में पहले मिल रही है तो यह याद करना बहुत ही आसान है, क्योंकि जो पहली तीन नदियां मिलती हैं वह लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हैं और जो बाद की दो हैं वह राइट बैंक ट्रिब्यूटरी हैं। तो धौली ganga, नंदाकिनी और पिंडर जो है वो लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी हो गई और मंदाकिनी और bhagirathi राइट बैंक ट्रिब्यूटरी हो गई। इसके बाद हम ये देख लेते हैं कि आपका डिस्ट्रिक्ट एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग और कर्णप्रयाग चमोली डिस्ट्रिक्ट, रुद्रप्रयाग रुद्रप्रयाग डिस्ट्रिक्ट और devprayag tehri डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। एक और चीज़, यमुनोत्री जो आपको सबसे लेफ्ट में दिख रहा है, यह yamuna नदी का उद्गम स्थल है। यह बंदरपुंछ पहाड़ियों के आसपास स्थित है।
gangotri जो है वह ganga नदी का उस, bhagirathi नदी का उद्गम स्थल है और मंदाकिनी नदी का उद्गम स्थल आपका चौड़ाबारी Glaciers जैसे मैंने बताया ही। तो ये सारे फैक्ट्स आप याद करके रखिएगा, एग्जाम में इससे कुछ भी पूछ सकते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। आशा करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।